Hello everyone, welcome to your own YouTube channel the mathematician show. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ अलग करने वाले हैं। जैसे कि आ, मैं इस सेगमेंट पे काम नहीं करता था, लेकिन कई लोगों ने मुझे कॉल करके मैसेज करके कहा कि सर आ, कई स्टूडेंट भी जो हैं हमारे वो इस पे वीडियो बनाने के लिए कह रहे थे, आ, लेकिन मैं ये बनाना नहीं चाहता था, लेकिन फिर भी आ, कई लोगों ने लगभग आज ही के डेट में लगभग 10 से 15 लोगों ने मुझे मैसेज कॉल किया कि ये कैसे होगा, किस तरह होगा। तो मैं सोचा कि चलो इस पर एक वीडियो ही बना देते हैं और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगेगा तो फिर देखा जाएगा आगे क्या करना है। तो आज के इस वीडियो में ना हम लोग जैसा कि थंबनेल पे आप देख चुके हैं तो वो सारी बातों को जानेंगे। एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ कि हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं कि MANUU MANUU जो कि मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी है, उसमें Diploma In Engineering, ठीक है, मैथमेटिक्स इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, इसलिए हम लोग इस पर काम कर रहे हैं। तो Diploma In Engineering में जो Exam दिए हैं लोग और उनका जो रिज़ल्ट आया है, रैंक लिस्ट आया है, तो उसके बारे में हम लोग अहम जानकारी हासिल करेंगे। जो पीडीएफ में है वो नहीं, उससे रिलेटेड अलग अलग जो इन्फॉर्मेशन मैंने खुद Collect किया है, हमारी टीम ने Collect किया है, वो मैं आप लोगों को शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में। और अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगेगा तो अपने स्टूडेंट, अपने जो है सो साथी स्टूडेंट्स जो हैं उनको शेयर कर दीजिएगा। तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि MANUU का जो Exam हुआ था Diploma In Engineering में Admission के लिए, जिसको polytechnic भी कहते हैं, तो polytechnic में Admission के लिए जो Exam हुआ था उसमें हर Centre पे कितने बच्चों ने Exam दिया, ये हम लोग जानने वाले हैं। उसके बाद ये जानेंगे कि कितने बच्चे एब्सेंट रहे हर एक Centre पे। उसके बाद हम लोग जानेंगे कि कितने Rank पर कौन सा Centre में Admission मिल जाएगा, ठीक है, ये मेन अहम बात है आप लोगों के लिए। उसके बाद हम लोग जानने वाले हैं कि कितने Rank वाले का First List जो आएगा उसमें नाम होगा, यानी कितना Rank होगा स्टूडेंट्स का जिसका First List में नाम आ जाए, ठीक है। उसके बाद हम लोग जानने वाले हैं कितने Rank पर Diploma in civil engineering में Admission हो जाएगा, ठीक है, कितने Rank पर कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में Admission होगा, उसी तरह इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में Admission हो जाए, कितना Rank चाहिए उसके लिए, और diploma in information technology में कितने Rank वाले का Admission हो जाएगा, और diploma in मैकेनिकल इंजीनियरिंग में कितने Rank आने पर Admission हो जाएगा, ये सारी बात जानेंगे। और जो मेन बात है जो आपने थंबनेल पे देखा होगा कि कितने Rank पर Darbhanga में Admission पॉसिबल है, ठीक है, First List में, ये सारी बातें हम लोग जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। MANUU का जो एंट्रेंस Exam होता है 12 स्टेट में होता है और एक दिल्ली जो कि एनसीआर है वहाँ भी Centre है, उस जगह पे भी एंट्रेंस Exam होता है। तो कुल मिला के इतने स्टेट्स में Exam होता है। Centre है कुल एटीन, एटीन सेंटर्स पे Exam होता है। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं।
आसनसोल, ठीक है, आसनसोल में Diploma In Engineering में Admission के लिए सात बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है, ठीक है, सात। उसके बाद है औरंगाबाद, औरंगाबाद में आजमगढ़, आजमगढ़ जो कि यूपी में है, वहाँ चार बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है। बेंगलुरु, वहाँ सात बच्चे Exam दिए हैं। भोपाल, भोपाल में कोई भी बच्चा नहीं था। बीदर में भी कोई भी नहीं था। कटक, कटक में जो कि उड़ीसा में है, सिर्फ सात बच्चे एंट्रेंस Exam देने आए थे। उसके बाद है Darbhanga, Darbhanga यहाँ सबसे ज़्यादा 606 बच्चे तो इनरोल थे, लेकिन Exam देने पहुँचे सिर्फ 533, यानी 533, इतने बच्चों ने यहाँ Exam दिया है। उसके बाद है दिल्ली एनसीआर, यहाँ 21 बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है। हैदराबाद, ठीक है, यहाँ 27 बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है। जम्मू, जम्मू में सिर्फ एक बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है। कड़प्पा, यहाँ पैंसठ बच्चे एंट्रेंस Exam देने आए थे। उसके बाद है किशनगंज जो कि बिहार में है, यहाँ तिरसठ बच्चों ने Exam दिया है। लखनऊ, यहाँ नौ बच्चे एंट्रेंस Exam देने आए थे। नूह, यहाँ कोई भी नहीं गया था। पटना, ये भी बिहार में स्थित है, यहाँ भी सबसे ज़्यादा बच्चों में सबसे ज़्यादा बच्चों में दूसरे नंबर पे यहाँ पहुँचे थे, तीन सौ अंठानवे बच्चे यहाँ एंट्रेंस Exam देने आए थे। उसके बाद है रांची जो कि झारखंड में है, यहाँ आठ कैंडिडेट थे। और अब है संबल और श्रीनगर, जगह नहीं है इसको पहले मिटा देते हैं या यहीं लिख देते हैं।
संबल में एक दिख रहा होगा आपको, और श्रीनगर में भी एक बच्चे आए थे एंट्रेंस Exam देने के लिए। तो ये टोटल सब मिला के ग्यारह सौ बावन यानी one thousand one hundred fifty two बच्चों ने एंट्रेंस दिया है इन सभी सेंटर पे मिला के। अब एक और फैक्ट जान लेते हैं इस बार के एंट्रेंस Exam के बारे में, पहले इसको मिटा देता हूँ। अब स्टेट वाइज देख लेते हैं कि कौन से स्टेट से कितने कितने बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है। सबसे पहले वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल में सिर्फ सात बच्चे थे जो कि आसनसोल में थे, वो मैंने बता दिया आपको। तो वेस्ट बंगाल से सिर्फ सात बच्चे एंट्रेंस Exam दिए हैं। महाराष्ट्र में, Maharashtra M S Maharashtra state, Maharashtra में सिर्फ ज़ीरो बच्चे, यानी कोई भी बच्चा यहाँ एंट्रेंस Exam देने नहीं गया था। यूपी उत्तर प्रदेश में कुल चौदह Candidates Exam देने गए थे, ठीक है। उसके बाद के एस यानी कर्नाटक स्टेट, यहाँ सात बच्चे ही एंट्रेंस Exam दिए हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश एमपी, यहाँ कोई भी कैंडिडेट नहीं था। उसके बाद है उड़ीसा, यहाँ सात बच्चे Exam देने आए थे। अब सबसे जो ज़रूरी है वो है सबसे ज़्यादा जहाँ बच्चे देते हैं एंट्रेंस Exam वो है बिहार, और बिहार के ही बच्चे ज़्यादा रहते हैं। टोटल 994 Candidates ने यहाँ से Exam दिया है। उसके बाद एनसीआर दिल्ली, यहाँ से टोटल 21 कैंडिडेट ने Exam दिया है। उसके बाद है टीएस यानी तेलंगाना स्टेट, ठीक है, यहाँ 27 कैंडिडेट Exam दिए हैं। जम्मू एंड कश्मीर, यहाँ से सिर्फ दो कैंडिडेट हैं। उसके बाद आंध्र प्रदेश, यहाँ से 65 कैंडिडेट हैं। और उसके बाद है हरियाणा, कोई भी कैंडिडेट नहीं है। और हमारा पड़ोसी राज्य झारखंड, यहाँ से आठ कैंडिडेट हैं जो एंट्रेंस Exam दिए हैं। टोटल मैंने आपको पहले ही बता दिया है कितना है, 1152, जो कि आपको पीडीएफ में मिल जाएगा। तो इतने बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है। इससे अब हम लोगों को क्या पता चलेगा, इससे ये पता चलेगा कि आप देखिए कि MANUU में polytechnic का पाँच केंद्र है, polytechnic में पाँच जगह Admission होता है, ठीक है। वो है हैदराबाद, तेलंगाना, ठीक है। तो आप देखिए तेलंगाना से कितने बच्चों ने Exam दिया है, सिर्फ सत्ताईस बच्चों ने दिया है, ठीक है। और यहाँ टोटल सीट कितना है, तीन सौ। तो आसानी से यहाँ के बच्चों का जिस भी स्ट्रीम में चाहेंगे, ठीक है, जो भी इंजीनियरिंग करना चाहेंगे वो उसमें वे ये Admission ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद कर्नाटक आते हैं, ठीक है, के एस कर्नाटक, यहाँ से सिर्फ सात बच्चों ने Exam दिया है और यहाँ सीट है कितना, एक सौ अस्सी, ठीक है। तो यहाँ भी आसानी से Admission हो जाएगा, जिसमें भी जो लेना चाहे। हालांकि पड़ोसी राज्य के भी बच्चे यहाँ Admission ले सकते हैं। उसके बाद है आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश कड़प्पा में जो सेंटर है, तो यहाँ देखिए पैंसठ बच्चों ने Exam दिया है और यहाँ सीट है एक सौ पंचानवे, वन नाइन्टी फाइव। तो यहाँ भी आसानी से हो जाएगा Admission, जिस भी इंजीनियरिंग में Admission लेना चाहेंगे बच्चे वहाँ हो जाएगा। उसके बाद है कटक उड़ीसा, उड़ीसा में देखिए सिर्फ सात बच्चे Exam दिए हैं, तो यहाँ आसपास के राज्य के भी बच्चे का Admission यहाँ उड़ीसा में हो जाएगा कटक में। और यहाँ सीट है एक सौ पंचानवे, सिर्फ बच्चे पहुँचे सेंटर पे सात। ये हो सकता है, माना जा रहा है कि अभी लॉकडाउन का समय है तो ज़्यादातर जो है सो बच्चे अपने घर पे होंगे, ठीक है, तो Exam देने नज़दीकी सेंटर पहुँचे होंगे, तो इसीलिए जो है सो यहाँ बिहार के बच्चे जो है ज़्यादा दिख रहे हैं। अब बिहार की बात करते हैं Darbhanga में, और Darbhanga में यह सेंटर है, ठीक है, यानी यहाँ Darbhanga से polytechnic होता है, तो वहाँ टोटल सीट है एक सौ अस्सी, आप लोगों को पता है। और बच्चों ने जो Exam दिया है टोटल बिहार के तीनों सेंटर पे मिला के वो है नाइन हंड्रेड नाइन्टी फोर और सीट है एक सौ सिर्फ अस्सी, ठीक है, एक सौ अस्सी सीट और बिहार से इतने बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है। तो बिहार को छोड़ के बाकी जितना भी सेंटर पे है आसानी से Admission हो जाएगा, ठीक है, जिस भी इंजीनियरिंग में लेना चाहें, ठीक है, चाहे वो सिविल में लेना चाहें, कंप्यूटर साइंस में लेना चाहें, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में लेना चाहें, जिसमें भी लेना चाहें, ठीक है, तो आसानी से हो जाएगा। सिर्फ बिहार में जो है सो बहुत ज़्यादा रश है, भीड़ है, कंपटीशन है। तो आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा कि आपका Rank कितना भी हो, अगर आप लोग Darbhanga को छोड़ के कहीं भी Admission लेना चाहते हैं और फर्स्ट चॉइस जो दिए हैं वो आपको मिल जाएगा, ठीक है, चाहे आपका Rank कितना भी हो, आसानी से आपका Admission जिस भी इंजीनियरिंग में लेना चाहेंगे हो जाएगा। अब ये देख लीजिए कि लगभग जितना सीट है उतने बच्चे हैं, ठीक है, क्योंकि कुछ बच्चों का Admission वो दूसरे जगह भी ले सकते हैं, ठीक है, और कुछ बच्चे जो होंगे आ, उनके साथ दिक्कत हो सकता है कि सर्टिफिकेट का प्रॉब्लम होगा, तो ऐसे में क्या होगा, कुछ बच्चे छूट जाएंगे, लेकिन लगभग सब बच्चे का Admission हो जाएगा। फर्स्ट प्रोविजनल लिस्ट में Darbhanga में ऐसे बच्चों को सीट अलॉट होगा जिनका Rank 251 या उससे कम है और साथ ही साथ उन बच्चों को वही स्ट्रीम मिलेगा, इंजीनियरिंग वाला डिपार्टमेंट मिलेगा जिसमें उसने पहला प्रायोरिटी दिया होगा। जैसे कि किसी भी बच्चे का रैंक 251 या उससे कम है और उसने पहला प्रायोरिटी सिविल इंजीनियरिंग को दिया होगा तो उसे वही सिविल इंजीनियरिंग का सीट अलॉट हो जाएगा। लेकिन शर्त यह है कि रैंक 251 या उससे कम होगा, ठीक है। तो इससे ज़्यादा वाला का भी आ सकता है पहला लिस्ट में नाम, ठीक है, लेकिन इससे कम नहीं जाएगा। 251 है तो आप लोग आंख बंद करके सो जाइए कि आपका Darbhanga में Admission हो जाएगा। इसके लिए कोई भी कैटेगरी शर्त नहीं है, ठीक है। मतलब कि ज़रूरी नहीं है कि आप किसी कैटेगरी से आते हो, आप किसी भी कैटेगरी से, जनरल से हो, ओबीसी से हो, या फिर वीमेन हो, या फिर पी डब्ल्यू पी डब्ल्यू डी हो, ई डब्ल्यू एस हो, या फिर कुछ भी हो, एस सी एस टी कुछ भी हो, तो आपका Admission जो है सो होना है और जो आपने पहला प्रायोरिटी दिया होगा उस वही में Admission होगा। दो सौ इक्यावन से ज़्यादा जिनका रैंक है, ठीक है, उसका भी नाम आ सकता है अगर वो किसी स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे कि स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स कैटेगरी है, या फिर मानव मॉडल स्कूल का कैटेगरी है, या फिर वीमेन प्लस ओबीसी हैं, या फिर पीडब्ल्यूडी हैं, या फिर पीडब्ल्यूडी प्लस ईडब्ल्यूएस हैं। इस तरह के जो कैंडिडेट होंगे उनका भी नाम आ सकता है पहले लिस्ट में Darbhanga में, ठीक है, सिलेक्टेड लिस्ट में। लेकिन 251 वाले का एकदम कंफर्म है कि हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात आप लोग समझ गए होंगे। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने साथी स्टूडेंट से वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनका भी कन्फ्यूज़न दूर हो जाए। और Admission से रिलेटेड अगर कोई भी क्यूरी हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.